ओम गणपते नमः, ओम गणेशाय नमः। दोस्तों, शेक्सपियर ने पूछा था कि नाम में क्या है, तो ऐसा लगा कि नाम कुछ नहीं है। अगर नाम कुछ नहीं है तो आप देखेंगे कि इतने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज, उन्होंने अपना नाम क्यों चेंज किया है। लोग नाम के लिए इतनी मेहनत क्यों करते हैं। कुछ सेलिब्रिटी सेलिब्रिटीज जैसे कि अमिताभ बच्चन, सलमान खान, रजनीकांत, अक्षय कुमार, ऋतिक रोशन, रेखा, रणबीर सिंह, शिल्पा शेट्टी, मधुबाला, जॉन अब्राहम, मिथुन चक्रवर्ती और ऐसे कई नाम जिन्होंने अपना name change किया और एक सफलता का नई ऊंचाई को हासिल किया। ऐसा नहीं कि उन्होंने मेहनत नहीं की, मगर मेहनत तो वो name change करने से पहले भी करते थे। आप कई बार देखेंगे सब कुछ ठीक होने के बाद भी आप जीवन में तरक्की नहीं कर पा रहे हैं। संघर्ष का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपका नाम आपको सपोर्ट नहीं कर रहा या कुछ मुश्किलें डाल रहा है। तो चलो दोस्तों, बात करते हैं इस टॉपिक पे, आपके नाम के बारे में कि नाम क्या हो, कि मेरा नाम ठीक है, नाम में क्या रखा है, क्या गलत नाम गलत जिंदगी सही है, या अपने बच्चे का नाम कैसे रखें। दोस्तों, नाम का हमारी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंस रहता है। नाम एक प्रकार का शब्द है, एक मंत्र है, एक ताकत है जो किसी भी इंसान को तरक्की करने के लिए चाहिए, एक पहचान बनाने के लिए चाहिए, जीवन को ढंग से चलाने के लिए चाहिए। आपने एक आमिर खान की मूवी देखी होगी, बेटा हमारा बहुत नाम करेगा। लोग बोलते थे आपने अपने नाम माँ बाप के नाम को चमका दिया या नाम को डुबो दिया। हमारे देश के सैनिक नाम, नमक और निशान के लिए अपने प्राणों पर खेल जाते हैं। तो नाम एक बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक करें। आप अपने कमेंट दे सकते हैं। आप अपने नाम के लिए, बच्चे के नाम के लिए कम से कम फ्री कंसल्टेशन के लिए मत आए, क्योंकि एक डिटेल्ड स्टडी है। आप शॉर्टकट मत ढूंढें।
आप कोई इंफॉर्मेशन चाहते हैं कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इस टॉपिक में हम कवर करेंगे नाम को किस तरीके से Numerology के हिसाब से और एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से नेमिंग का क्या प्रिंसिपल है। दोस्तों, हम जानते हैं कि हिंदुओं के सोलह संस्कार होते हैं। संस्कार का मतलब होता है एक पवित्र समारोह या सेरेमनी, ऑस्पिशियस सेरेमनी। इसको हम समस्कारा, समस्कारा मतलब गेटिंग रेडी से भी जानते हैं। बुद्धिज्म में चालीस संस्कार माने जाते हैं और हिंदू वैदिक सिस्टम में सोलह संस्कार माने जाते हैं, जो कि आपके जन्म से पहले से इस जीवन के विभिन्न पड़ाव को लेकर चलते हैं और इवन मृत्यु के बाद तक चलते हैं, जिसमें कि गोद भराई, नामकरण, आपका स्कूल जाना, शादी, इवन डेथ और उसके बाद श्राद्ध, ये सभी संस्कारों में आते हैं। इसमें विवाह, गृह प्रवेश, इवन हनीमून, इनको भी काउंट किया जाता है। दोस्तों, हिंदुओं में टेंथ डे या दसवें या ग्यारहवें दिन बच्चे के पैदा होने के बाद जो एक बड़ा फंक्शन किया जाता है, एक पवित्र सेरेमनी या समारोह किया जाता है, जिसके अंदर पंडितों को बुलाया जाता है, फैमिली मेंबर्स को बुलाया जाता है और एक बच्चे को नाम दिया जाता है। वो नाम जो कि उसके कुल देवता, इष्ट देवता, प्रत्यारी देवता, ग्राम देवता, स्थान देवता, उसके लकी स्टार, कॉन्स्टेलेशन, उन चीजों के साथ कनेक्टेड हो। वो उसके फादर के नाम के साथ या मदर के नाम के साथ या प्लेस ऑफ बर्थ के नाम के साथ उससे निकाला गया हो। वो नाम जो एक पवित्र नाम हो और बच्चे के नक्षत्र के हिसाब से हो। वो नाम जो बुरा ना हो, किसी गलत वर्ड के साथ, इनऑस्पिशियस वर्ड वर्ड के साथ, अनप्लेजेंट वर्ड के साथ कनेक्टेड ना हो। दोस्तों, हमारा नाम चलता है जन्म से मरण तक। जब इसको बोलते हैं, ये बॉडी, शरीर, इनके अंदर एक मंत्र का आवाहन करता है। अगर आपने नाम कमाया है तो वो चलता है एक लंबे अरसे तक और लोग आपको आपके नाम से आ, मंदिर, गुरुद्वारे, प्याऊ, बिल्डिंग, स्कूल, हॉस्पिटल वो बनवाते हैं ताकि नाम चलता रहे। अगर नाम इतना इम्पोर्टेंट है तो इसको रखने में लापरवाही क्यों? बड़ा दुख लगता है जब कुछ पेरेंट्स इसको एक रूटीन एक्टिविटी समझ कर लेते हैं, इंटरनेट पर बैठते हैं और एक नाम किसी हीरो के नाम से एक रेयर नाम ढूंढने की कोशिश करते हैं, एक डिफिकल्ट नाम को ढूंढने की कोशिश करते हैं। मैं ऐसे नाम नहीं बोलूंगा because कुछ लोगों को इसमें प्रॉब्लम हो जाएगी। सो, वो एक बच्चे का ऐसा नाम रख देते हैं जो उसकी जिंदगी में कुछ डिफिकल्टी लेवल बढ़ाता रहता है। सो, दोस्तों, नाम कैसा होना चाहिए? नाम की वाइब्रेशन आपके जन्म नक्षत्र से और आपकी डेट ऑफ बर्थ से मैच करेगी तो नाम एक मंत्र बन जाएगा, एक शक्ति बन जाएगा और वो ऐसी शक्ति बनेगा जो इस इंसान को लाइफ में आ, हर प्रॉब्लम में हेल्प करेगा, उसको सफलता देगा और उसको उसकी लाइफ को इजी कर देगा। तो नाम कैसे रखना चाहिए? बच्चे का नाम हो या इवन आपके बिजनेस का जो आपकी शॉप का नाम है, बिजनेस का नाम है, घर का नाम है, वो नाम कैसा होना चाहिए? पहले बच्चे के जन्म के नाम की बात करेंगे। तो पहला जो आपका जो फर्स्ट अल्फाबेट या लेटर है, जन्म नक्षत्र के हिसाब से चुनना है। जन्म नक्षत्र क्या होता है? जब बच्चा पैदा होता है तो जो मून किस नक्षत्र में नक्षत्र में चल रहा है, किस चरण में चल रहा है, हर नक्षत्र का एक चरण उस बच्चे के जन्म पे वो लागू होगा। उसका एक अल्फाबेट होता है जिसके अल्फाबेट वो उसके नाम का फर्स्ट वर्ड होना चाहिए, फर्स्ट लेटर होना चाहिए। तो सबसे पहले आप उसका डेट ऑफ बर्थ टाइम देखें, उसके अंदर आप जन्म नक्षत्र देखें, जन्म नक्षत्र का पद देखें, यानी कि उसका चरण देखें। आपके सामने जो चार्ट है उसमें हर नक्षत्र के चरण के हिसाब से एक आपका फर्स्ट अल्फाबेट दिया हुआ है जिसके बेस पे नाम का फर्स्ट लेटर होना चाहिए। इसके बाद बाकी नाम जो है Numerology के हिसाब से उसका जो नंबर का मूलांक आ, या भाग्यांक के साथ जो उसका नामांक है वो मैच करना चाहिए। दोस्तों, नाम से बनता है एक नंबर जिसे नामांक कहते हैं। Numerology में हर नंबर का आ, हर अल्फाबेट का एक नंबर दिया होता है। आपके सामने जो चार्ट में हर अल्फाबेट का एक नंबर दिया हुआ है, उन सब का टोटल करने के बाद एक नंबर बनता है जिसे नामांक कहते हैं।
और दूसरा नंबर बनता है आपके डेट ऑफ बर्थ का, उसमें दो नंबर बनते हैं, मूलांक एंड भाग्यांक। मूलांक जो आपके सिर्फ डेट ऑफ बर्थ से बनता है और सिर्फ डेट से बनता है, और भाग्यांक जो पूरे डेट ऑफ बर्थ से बनता है। सो दोस्तों, आपके नामांक का कनेक्शन होना चाहिए आपके मूलांक और भाग्यांक दोनों से, अदरवाइज कम से कम एक से कनेक्शन होना जरूरी है। दोस्तों, इन दोनों के बीच में एक दोस्ती का रिश्ता होना चाहिए, कि ऐसी वाइब्रेशन होनी चाहिए जो एक दूसरे को सपोर्ट कर सके। डेट ऑफ बर्थ आप चेंज नहीं कर सकते हैं, आप अपना नाम डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से रख सकते हैं। नाम के दो या तीन हिस्से होते हैं। फर्स्ट नेम जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट है, दूसरा है फैमिली नेम, वो आपका सरनेम है, वो भी फिक्स्ड है। और कुछ जगह पे एक थर्ड पार्ट भी यूज करते हैं जिसको पैसिव नेम कहा जाता है, जो कि आपके फादर का आ, या आपके हस्बैंड का नाम होता है। हर जगह ये यूज नहीं करते हैं, मतलब आपका नाम first name your name, second आपका फैमिली नेम, तीसरा फादर या हस्बैंड का नेम। सो फादर का name change नहीं कर सकते, आपका सरनेम चेंज नहीं कर सकते, तो सिर्फ आपका जो फर्स्ट नेम होता है उसको इस तरीके से रखा जाता है कि जो नामांक है वो आपके डेट ऑफ बर्थ या डेट ऑफ बर्थ के साथ मैच करता हो। जो नाम है वो आपके कुल देवता, ईष्ट देवता, स्थान देवता, ग्राम देवता, प्रत्यारी देवता, इनमें से किसी न किसी के साथ कनेक्टेड हो तो अच्छा रहेगा। नाम सिंपल होना चाहिए, नाम ऐसा होना चाहिए जो आपको पॉजिटिव वाइब्रेशन दे सके। दोस्तों, नामकरण हिंदुओं का एक बहुत बड़ा संस्कार है। इसको अगर हम पूरे रीति रिवाज के साथ करें तो ये अच्छे रिजल्ट देगा। नाम उस पर्सनैलिटी से मेल खाता हो जिसको आप अपने बच्चे में देखना चाहते हो। दोस्तों, इसको लेकर हम कुछ दो एग्जाम्पल करेंगे जिससे कि आपको ये पूरे कंसेप्ट क्लियर हो जाए। ये जरूरी नहीं है कि नाम चेंज करने, सिर्फ नाम चेंज करने से आपकी जिंदगी में तरक्की आएगी, मगर आपको ये देखना है कि कहीं नाम आपके जिंदगी में रोड़ा नहीं बन रहा है, ये रेजिस्टेंस नहीं बन रहा है। अगर हम बिजनेस की बात करते हैं कि आपकी दुकान का नाम, शॉप का नाम, बिजनेस का नाम, उसको कैसे कर, चेक करना है, तो उसके लिए आपको जो आ, Date of birth time लेना है जो उस दुकान के बिजनेस के स्वामी यानी कि उसके ऑनर का नाम है, उसके ऑनर के नाम और उसके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से लेना है। और आपके शॉप का पर्पस क्या है उसके हिसाब से आपको ये देखना है। तो अभी हम दो नाम लेंगे एज एन एग्जाम्पल, उसके अंदर हम देखेंगे कि ये नाम ठीक है या नहीं है, और अगर इसके अंदर क्या चेंजेस किए जाएं कि ये नाम ठीक हो जाए और इंडिविजुअल को उसका फायदा देना शुरू हो जाए। जिन बच्चों के नाम अभी नहीं रखे गए, मैं ये रिकमेंड करूंगा कि इसकी जो नामकरण है आप प्रॉपर सिस्टम से करें ताकि बच्चे को उसका पूरा फायदा मिल सके।
दोस्तों चलो पहले एक एग्जांपल करते हैं। एग्जांपल के लिए हम कोई भी एक चार्ट ले लेते हैं। अभी जो हम चार्ट लेने जा रहे हैं, आ, इसके अंदर हम मिस्टर अश्विनी शर्मा नाम के एक इंडिविजुअल का चार्ट लेते हैं, जिनका date of birth twenty third January nineteen sixty four है। आप किसी भी हॉरर सॉफ्टवेयर के अंदर इसको डिटेल डालेंगे, किसी की भी बर्थ डिटेल, तो उनका चार्ट सामने आ जाएगा। उसके अंदर मून जिस नक्षत्र में होगा, जैसे इस केस के अंदर मून जो है कृतिका नक्षत्र में है, तो कृतिका नक्षत्र का अगर आप यहाँ पे डिटेल देखेंगे तो कृतिका नक्षत्र का जो पहला अल्फाबेट आता है ए आता है। इसका मतलब जो नाम रखा गया है ए एच या ए जो है वो आ, नाम सही है, फर्स्ट अल्फाबेट सही है। अभी हम इसी नाम को Numerology के हिसाब से देखने की कोशिश करेंगे। आ, एक आ, ये सभी अल्फाबेट का एक नंबर दिया होता है, उसके लिए मैंने एक छोटा सा ये प्रोग्राम बनाया है। अदरवाइज अगर प्रोग्राम नहीं भी है तो आपके पास ये डिटेल दी हुई है जिसके अंदर हर अल्फाबेट का एक नंबर डाला हुआ है। उसको आप जैसे जैसे फीड करते रहेंगे तो जैसे जैसे आप फीड करेंगे तो उसका नंबर जो है वो आता रहेगा। जैसे इस केस के अंदर मैं इंडिविजुअल का नाम एंटर कर रहा हूं अश्विनी, ये इनका फर्स्ट नेम हो गया। फिर फर्स्ट नेम के टोटल को किया जाए तो ये नंबर आता है तीन। अभी इनका सेकंड नेम नहीं है, लास्ट नेम है, हम लास्ट नेम लेते हैं एस अश्विनी शर्मा। ये नंबर आ गया नाइन। तीन और छह मिलके टोटल जो नामांक आ गया वो आ गया नौ। अभी हम देखते हैं date of birth twenty third January nineteen sixty four. तो इनका जो मूलांक आ गया, मूलांक होता है डेट ऑफ बर्थ, सिर्फ डेट ऑफ डेट का टोटल, तो मूलांक आ गया फाइव और जो इनका भाग्यांक आ गया वो आ गया आठ, यानी कि एट, जो कि टोटल डेट ऑफ बर्थ का टोटल है। तो अभी हम देखेंगे कि आ, जो इनका नामांक है क्या वो मूलांक या भाग्यांक के साथ कंपेटिबल है या नहीं है। उसके लिए ये टेबल दिया हुआ है, अदरवाइज आपके पास वो टेबल अवेलेबल होगा। अब देखिए नंबर तीन जो नामांक हम ले रहे हैं, नामांक जुपिटर यानी बृहस्पति से डिनोट करता है और इसके फ्रेंडली साइन है one three five six seven eight nine. तो इसका मतलब कि सॉरी करेक्शन, इनका जो नामांक है वो है नाइन, तो नाइन मार्स को डिनोट करता है और इसके जो अनफ्रेंडली साइन है वो है फाइव एंड एट, यानी कि इनका मूलांक भी आ, इनके नाम के साथ कंपैटिबल नहीं है और भाग्यांक भी इनके नाम के साथ कंपैटिबल नहीं है। सो, अगर ये छोटी सी चेंजेस करें जिनके जिनसे इनका नाम या तो मूलांक के कंपैटिबल आ जाए या भाग्यांक के कंपैटिबल आ जाए, कम से कम भाग्यांक के कंपैटिबल आ जाए ताकि इनका भाग्य उदय हो सके। उसके लिए क्या करना है, इनको इस नंबर नेम नंबर को जो नामांक है नाइन को इन्होंने एट में कन्वर्ट करना है। एट में कन्वर्ट करने के कई तरीके हो सकते हैं। इनके अंदर कोई वर्ड को कम करना, किसी वर्ड को माइनस करना, ये किसी भी तरीके से ये उसको आ, चेंज कर सकते हैं। दोस्तों इस केस के अंदर अगर वो सिर्फ एक एच को अपने नाम के बीच में ऐड कर दें, एच जो है जिसका आ, जो टोटल आएगा उससे उनसे उनका नाम जो है वो उनके भाग्यांक के बराबर हो जाएगा, जिससे कि इनको जिंदगी में जो आने वाली प्रॉब्लम्स हैं उनसे छुटकारा मिल जाएगा। अभी हम इसी एग्जाम्पल को आ, एक दूसरी एग्जाम्पल लेते हैं, उसमें भी देखने की कोशिश करते हैं।
अभी हम ये चार्ट लेते हैं। मिस्टर किरण शाह हैं। किरण शाह, इनका डेट ऑफ बर्थ है thirtieth November nineteen sixty six. इनकी डिटेल हम किसी भी हॉरर सॉफ्टवेयर में डालते हैं तो इसके अंदर इनका जो मून है वो मृगशिरा नक्षत्र में है। मून मृगशिरा नक्षत्र में, जिसका फर्स्ट वर्ड की आता है, इसका मतलब इनका नाम का फर्स्ट अल्फाबेट सही है। अभी बाकी अल्फाबेट के लिए देखते हैं। दोस्तों ये जो एक्सेल प्रोग्राम है ये आपके पास आ, आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन लिंक से मिल जाएगा। तो एक सिंपल प्रोग्राम है जिसके अंदर आप सिर्फ नाम डालेंगे तो <clears throat> आपका जो नामांक है उसकी आप कैलकुलेशन अपने आप हो जाएगी, भाग्यांक की कैलकुलेशन अपने आप हो जाएगी। ये आपने नाम डाल दिया किरण शाह, सो इनका जो नामांक आ गया वो आ गया आठ। उनकी डेट ऑफ बर्थ देखते हैं thirtieth November nineteen sixty six, तीस नवंबर नाइनटीन सिक्सटी सिक्स। सो इनका मूलांक आ गया थ्री और भाग्यांक आ गया नौ। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि इनका जो आ, नामांक है, भाग्यांक या मूलांक किसी से मैच करे। अभी आप देखेंगे कि तीन जो है आ, इनका जो नामांक है और नौ नंबर जो कि इनका भाग्यांक है वो इनके कंपेटिबल नहीं है। सो, कोई भी एक ऐसा वर्ड ये बीच में ऐड कर दें जिनसे कि इनका जो नामांक है वो नौ बन जाए तो इनके लिए लकी रहेगा। उसके लिए मेरे मेरे पास एक सिंपल ऑप्शन है कि मैं यहाँ पे एक ए, ए ऐड कर देता हूँ। ए ऐड करने से इनका जो नामांक है वो नौ हो गया और भाग्यांक नौ हो गया। उन्होंने सिर्फ अपने नाम के अंदर सिर्फ एक शाह के अंदर एक ए ऐड करने से इनका आ, ये जो नामांक है इनके भाग्य के लिए सूटेबल रहेगा, इनका नाम इनके लिए लकी नाम हो जाएगा। दोस्तों आधार कार्ड या दूसरी जगह पे आप इसको चेंज करना पॉसिबल नहीं होगा, बट जहां पे आप सिग्नेचर करते हैं वहां पे अगर आप इस काम को करेंगे तो आपके लिए सूटेबल रहेगा। ये तो था दोस्तों आ, एक आ, दो एग्जाम्पल जिनके अंदर हमने कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये जो एक्सेल की शीट है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अंदर अपनी डिटेल डाल सकते हैं, उसके हिसाब से अपने नाम के अल्फाबेट चेंज करके देख सकते हैं कि कौन सा नाम नाम में माइनर चेंजेस करने से नाम आपके लिए लकी कैसे हो सकता है। आपका दिन शुभ रहे। ओम गणपते नमः।